तो आज का जो भी DIY क्राफ्ट मैंने बनाया है honestly ये मेरे दिमाग में कभी नहीं था कि मैं पॉप्सिकल से कुछ भी बनाऊंगी बट अभी लास्ट टाइम मैंने मीशो से कुछ पॉप्सिकल पॉप्सिकल के थे जो कि मुझे बहुत जादा सस्ते में पढ़ गए थे तो पॉप पॉप्सिकल का जो क्राफ्ट था मैंने बहुत स्टाइब में जब मैंने चैनल ओपन किया था उस टाइम पर मैं अपलोड किया था तो मैंने सोचा कि यार बहुत टाइम भी हो चुका है चलो कुछ तो भी नया ड्राइ करते हैं और आप ही मैंसे एक सब्सक्राइबर के अब लेट जो किक स्टाओद तो सबट पहले मैंने कोछ सिंपल सिंपल पॉप्सिटल को डिफ्रेंट डिफां ऐलिक कोइंट कर दिया है तो यहां पी आप मार्केट में मिलनेवारे जो पैंटेड पॉप्सिकल होते हैं जो यह आप यूज्स कर सकते हो तो वो मेरे पास नही कि इतना जादा प्यारा बनेगा बिकाज आइसक्रीम स्टिक से जादा कुछ वैसे मैं बनाती नहीं हूं और यह ऐसा है ना कि जादा कुछ ऐसा एक्स्प्लेइन करने की जरुरत भी नहीं होती है तो इसी वेचे से फिर मैं ऐसे कुछ DIY बनाना अवोइड कर रही थी बट फिर मैंने सोचा कि चलो popsicle से आज कुछ बना ही लेते है विकाज आप मैंसे एक सबस्क्राइबर की मुझे request आई थी कि popsicle से different different craft बनाओ ऐसा तो मैंने सोचा कि चलो इसी बहाने आपसे बात भी हो जाएगी and craft भी बनाना हो जाएगा तो ऐसे मैंने almost 24 popsicle को plus sign में glue की help से stick कर दिया है और उसके side corners में भी 4 popsicle glue की help से stick कर दिये है फिर मैंने ऐसे 10 different colors के popsicle को एक line में रखके उसके उपर 2 popsicle को glue की help से stick कर दिया है तो ऐसे मैंने 2 parts इसके बना लिये है फिर इन दोनों को एक दूसरे से again top side में glue लगा के stick कर देंगे तो मुझे सच में समझ नहीं आ रहा है कि exactly कैसे मैं आपको ये सारी procedure explain करूँ और I know कि जिस तरीकी से मैं explain कर रही हूँ वैसे समझना थोड़ा शायद आपके लिए मुश्किल रहेगा तो प्ली चैसे मैं वीडियो में आपको शो कर रही हूँ वैसे वैसे आप step follow करते जाना अभी हमने जो parts बनाये थे चट जैसे जिसको हमने इसे घर के shape में stick किया था उनको हम पहले जो हमने parts बनाये थे popsicle का जो bottom and middle portion था उसके उपर stick कर देंगे and end में नीचे से popsicle लगाना में भूल गई थी मुझे ये starting में ही stick करने थे because हम इस popsicle house में अगर कुछ भी रखेंगे तो वो चीज गिरना जाए इसलिए तो नीचे के portion में glue की help से ऐसे कुछ popsicle मैंने यहां पर stick कर दिये हैं अब आप इसमें कुछ भी decorative items या फिर birds रख सकते हो and now it's the time for final result the second DIY craft बनाने की procedure थोड़ी सी सेम है बट इसका मतलब यह नहीं है कि आप वीडियो स्किप करके देखोगे पूरा वीडियो बिना स्किप करके जरूर पूरा देखना because देखो यार procedure अगर similar भी हुई तो भी महनत तो उतनी ही लगी है न मुझे craft बनाने में उसमें अगर आप वीडियो स्किप करके देखोगे तो कैसे चलेगा just kidding मेरी कोशिश तो हमेशा यही रहती है कि मेरा हर एक वीडियो आप लोगों को पसंद आए और आप वो वीडियो पूरा देखें तो देखो बाती करते करते हमने एक colorful popsicle planter बना भी लिया तो इसके नीचे की portion में भी हम कुछ popsicle glue की help से ऐसे stick करते जाएंगे ताकि जब भी हम इसमें कोई भी planter रखे या फिर decorative item रखे तो वो गिरना जाए इसके लिए एंड में एक macrami rope लेकर उसको मैंने planter की चारो side में बान दिया है ताकि इसको हम कही पर भी wall पे hand कर पाए तो आप macrami rope की जगे पी जूत rope भी use कर सकते हो अब हम ये चारो macrami string को उपर से ऐसे knot बनाते हुए बान देंगे and now see the final result I hope कि आपका आज का मेरा DIY वीडियो पसंद आया हो so let me know in the comment that in today's video which DIY craft you like the most also don't forget to subscribe, give this video a big thumbs up and yeah shots तो मैं हरोज upload करती हू मिलते है नेक्स्ट वीडियो में, till then take care and bye-bye झाओ झाओ झाओ, वीडियो का जिए झाओ, वीडियो काूओ आऑ